Hello students, I am Doctor Pramod Kumar Singh, Department of Philosophy, J N College, Dhurwa. इस लेक्चर में हम बात करेंगे बौद्ध दर्शन के अंतर्गत प्रतीत्यसमुत्पाद सिद्धांत के ऊपर। प्रतीत्यसमुत्पाद बौद्ध दर्शन का एक अत्यंत प्रसिद्ध सिद्धांत है, जो मुख्य रूप से बौद्ध दर्शन के द्वितीय आर्य सत्य दुख समुदय अर्थात दुख के कारण पर प्रकाश डालता है। अतः इसे बौद्ध धर्म दर्शन एवं साधना का केंद्रीय सिद्धांत भी कहते हैं। इस सत्य को बुद्ध ने अपने चार आर्य सत्य के रूप में लोगों को सामने रखा। इसमें से पहला आर्य सत्य था सर्वम दुखम, अर्थात सब कुछ दुख है। किंतु बुद्ध केवल सर्वव्यापी दुख का दर्शन कराकर खामोश नहीं हो गए, उन्होंने दुख के कारण की भी खोज की थी। वस्तुतः यह खोज अत्यंत आवश्यक थी, क्योंकि जब तक दुख के कारण का पता नहीं चलता तब तक दुख का दूर होना भी संभव नहीं था। दुख के कारण बौद्ध दर्शन में द्वितीय आर्य सत्य दुख समुदय के नाम से प्रसिद्ध है। इसी संदर्भ में बुद्ध ने प्रतीत्यसमुत्पाद का सिद्धांत प्रस्तुत किया है। प्रतीत्यसमुत्पाद वस्तुतः दो शब्दों से मिलकर बना है, प्रतीत धन समुत्पाद। यहाँ प्रतीत का अर्थ है एक वस्तु की प्राप्ति होने पर, अर्थात एक वस्तु के उपस्थित होने पर, समुत्पाद का अर्थ है अन्य वस्तु की उत्पत्ति। इस तरह प्रतीत्यसमुत्पाद का शाब्दिक अर्थ हुआ एक वस्तु की प्राप्ति होने पर अन्य वस्तु की उत्पत्ति। इसे आश्रित उत्पत्ति का सिद्धांत भी कहा जाता है। दूसरे शब्दों में एक कारण होने पर एक कार्य की उत्पत्ति, इसीलिए किसी वस्तु पर निर्भर उत्पत्ति भी कहा गया है। वस्तुतः प्रतीत्यसमुत्पाद का सिद्धांत बौद्ध दर्शन का कार्य कारणवाद भी है। बौद्ध दर्शन के अनुसार कोई भी घटना, चाहे वो भौतिक हो या अभौतिक हो, अकारण नहीं घटती। प्रत्येक घटना का कोई न कोई कारण होता है और यदि वह कारण न हो तो वह घटना भी घटित न हो। प्रतीत्यसमुत्पाद अर्थात यदि वह है तो यह है, अस्मिन सति इदम भवति अथवा दिस बीइंग दैट एराइजेस, स्पष्ट घोषित करता है कि प्रत्येक कार्य के पीछे आवश्यक रूप से कोई कारण अवश्य होता है। दुख के कारण की खोज में बुद्ध दुख के कारणों की एक लंबी श्रृंखला पाते हैं। इस श्रृंखला की बारह कड़ियाँ हैं, इनमें इसलिए इसे द्वादश निदान भी कहा गया है, जिसके अंतर्गत प्रथम जरामरण, जाति, भव, उपादान, तृष्णा, वेदना, स्पर्श, सदायतन, नामरूप, विज्ञान, संस्कार एवं अविद्या इत्यादि है। अब हम एक एक करके इनकी व्याख्या करेंगे। प्रथम है जरामरण। बौद्ध दर्शन में दुख को जरामरण कहा गया है। जरा का अर्थ वृद्धावस्था अर्थात ओल्ड एज और मरण का अर्थ मृत्यु होता है। यद्यपि जरामरण का शाब्दिक अर्थ वृद्धावस्था और मृत्यु होता है, फिर भी जरामरण संसार के समस्त दुख जैसे रोग, निराशा, शोक, उदासी इत्यादि का प्रतीक है। जरामरण का कारण बुद्ध के अनुसार जाति है। जन्म ग्रहण करना ही जाति कहा जाता है। यदि मानव शरीर नहीं धारण करता तब उसे सांसारिक दुख का सामना करना नहीं होता। मानव का सबसे बड़ा दुर्भाग्य है जन्म ग्रहण करना अर्थात शरीर धारण करना। प्रतीत्यसमुत्पाद के अनुसार जाति का कारण भव अर्थात the tendency to be born है। मानव को इसलिए जन्म ग्रहण करना पड़ता है कि उसमें जन्म ग्रहण करने की प्रवृत्ति विद्यमान रहती है। जन्म ग्रहण करने की प्रवृत्ति को ही भव कहा गया है। यह प्रवृत्ति ही मानव को जन्म ग्रहण करने के लिए प्रेरित करती है। भव का कारण उपादान अर्थात मेंटल क्लिंगिंग है। सांसारिक वस्तुओं में से आसक्त रहने की चाह को उपादान कहा जाता है। उपादान उपादान का कारण तृष्णा है। शब्द, स्पर्श, रंग इत्यादि विषयों के भोग की वासना को तृष्णा कहा जाता है। तृष्णा के कारण ही मानव सांसारिक विषयों के पीछे अंधा होकर दौड़ता है। तृष्णा का कारण वेदना अर्थात सेंस एक्सपीरियंस है। पूर्व इंद्रियानुभूति को वेदना कहा जाता है। इंद्रियों के द्वारा मानव को सुखात्मक अनुभूति होती है, जो उसकी तृष्णाओं को जीवित रखती है।
वेदना का कारण स्पर्श अर्थात सेंस कॉन्टेक्ट है। इंद्रियों को वस्तुओं के वस्तुओं के साथ जो संपर्क होता है, उसे स्पर्श कहा जाता है। यदि इंद्रियों का विषयों के साथ संपर्क नहीं हो, तब इंद्रिया, इंद्रियानुभूति अर्थात वेदना का उदय नहीं होगा। स्पर्श का कारण षडायतन अर्थात सिक्स सेंस ऑर्गन्स है। पाँच ज्ञानेंद्रियों और मन के संकलन संकलन को षडायतन कहा जाता है। पाँच ज्ञानेंद्रियाँ बाह्य इंद्रियाँ हैं और मन एक आभ्यंतर इंद्रिय है। ये छह इंद्रियाँ ही विषयों के साथ संपर्क ग्रहण करती है। षडायतन का कारण नाम रूप अर्थात माइंड बॉडी ऑर्गेनिज्म है। मन और शरीर के समूह को नाम रूप कहा जाता है। इंद्रियों का निवास शरीर एवं मन में होता है। पाँच बाह्य इंद्रियाँ शरीर में स्थित मानी जाती हैं और छठी इंद्रियाँ मन एक आंतरिक इंद्रिय है। यदि नाम रूप का अस्तित्व नहीं रहता, तब इन छह इंद्रियों का प्रादुर्भाव नहीं हो सकता था। नाम रूप का कारण विज्ञान अर्थात कॉन्शसनेस कहा जाता है। जब नवजात शिशु माँ के गर्भ में रहता है, तब विज्ञान के कारण ही नवजात शिशु का शरीर एवं मन विकसित होता है। अब यह प्रश्न है कि विज्ञान का कारण क्या है? विज्ञान का कारण संस्कार अर्थात इंप्रेशन है। संस्कार का अर्थ होता है व्यवस्थित करना। पूर्व जीवन की प्रवृत्ति के रूप में संस्कार को माना जाता है। अतीत जीवन के कर्मों के प्रभाव के कारण ही संस्कार निर्मित होते हैं। तब यहाँ पर यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि संसार, संस्कार निर्मित ही क्यों होते हैं, अर्थात संस्कार का कारण क्या है? तब इसका जवाब यह होगा कि संस्कार का कारण अविद्या अर्थात इग्नोरेंस है। अविद्या का अर्थ है ज्ञान का भाव। जो वस्तु अवास्तविक है उसे वास्तविक समझना, जो वस्तु दुखमय है उसे सुखमय समझना, जो वस्तु आत्मा नहीं है अर्थात अनात्मा, नो सेल्फ है, उसे आत्मा समझना अविद्या का प्रतीक है। वस्तुओं के यथार्थ स्वरूप को नहीं जानने के कारण अविद्या प्रतिफलित होकर संस्कार का निर्माण करती है। अतः अविद्या ही समस्त दुखों का मूल कारण है। अविद्या दुखों का मूल कारण इसलिए है कि कार्य कारण की श्रृंखला अविद्या पर आकर रुक जाती है।
अतः उपरोक्त व्याख्या से स्पष्ट हो जाता है कि दुख का कारण जाति है, जाति का कारण भव है, भव का कारण उपादान है, उपादान का कारण तृष्णा है, तृष्णा का कारण वेदना है, वेदना का कारण स्पर्श है, स्पर्श का कारण षडायतन है, षडायतन का कारण नाम रूप है, नाम रूप का कारण विज्ञान है, विज्ञान का कारण संस्कार है, संस्कार का कारण अविद्या है। इस प्रकार दुख के कारण की व्याख्या के सिलसिले में कार्य कारण श्रृंखला की ओर बुद्ध ने हमारा ध्यान आकृष्ट किया है। प्रतीत्यसमुत्पाद को अनेक नामों से संबोधित किया जाता है। इस सिद्धांत को द्वादश निदान अर्थात द ट्वेल्व सोर्सेज कहा जाता है। यह सिद्धांत दुख के कारण का पता लगाने के लिए बारह कड़ियों की विवेचना करता है, जिसमें से प्रत्येक कड़ी को एक निदान कहा जाता है। चूँकि निदानों की संख्या बारह है, इसलिए इस सिद्धांत को द्वादश निदान कहा जाता है। इस नाम के अतिरिक्त इस सिद्धांत को संसार चक्र, the wheel of the world भी कहा जाता है, क्योंकि यह सिद्धांत इस बात की व्याख्या करता है कि मनुष्य का संसार में आवागम आवागमन किस प्रकार होता है। इस सिद्धांत को भाव चक्र, द व्हील ऑफ एग्जिस्टेंस भी कहा जाता है, क्योंकि यह सिद्धांत मनुष्य के अस्तित्व के प्रश्न पर विचार करता है। इस सिद्धांत को जन्म मरण चक्र, the cycle of birth and death भी कहा जाता है, क्योंकि यह सिद्धांत मनुष्य के जीवन मरण चक्र को निश्चित करता है। इसे धर्म चक्र भी कहा जाता है, क्योंकि यह धर्म का स्थान ग्रहण करता है। गौतम बुद्ध ने स्वयं कहा है, जो प्रतीत्यसमुत्पाद का ज्ञाता है वह धर्म का ज्ञाता है, जो धर्म का ज्ञाता है वह प्रतीत्यसमुत्पाद का ज्ञाता है। प्रतीत्यसमुत्पाद की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इसकी बारह कड़ियाँ भूत, वर्तमान और भविष्य जीवनों में व्याप्त हैं। अविद्या और संस्कार का संबंध अतीत जीवन से है, जरा मरण और जाति का संबंध भविष्य जीवन से है और शेष का संबंध वर्तमान जीवन से है। अतीत, वर्तमान और भविष्य जीवनों के बीच कार्य कारण श्रृंखला का प्रादुर्भाव हो जाता है। अतः जीवन वर्तमान जीवन का कारण है, और भविष्य जीवन वर्तमान जीवन का कार्य है। यहाँ एक प्रश्न उठता है कि, कि सब चीज का कारण अवश्य होता है, तब अविद्या का भी कोई न कोई कारण होना चाहिए। अर्थात क्या कारण है अविद्या का? हम देखते हैं बुद्ध इस विषय में मौन है। वस्तुतः यह एक कठिन दार्शनिक प्रश्न है। वैसे तो बुद्ध अन्य दार्शनिक प्रश्नों पर भी प्रायः मौन रहे हैं, किंतु अविद्या के कारण का प्रश्न ऐसा है जिस पर अन्य सभी भारतीय दार्शनिक भी मौन रहे हैं। इसे अनादि मान लिया गया है। बुद्ध भी यही कहते हैं। हमारे लिए यही जानना पर्याप्त है कि यह अर्थात अविद्या है, किंतु यह अनंत नहीं है, इसका अंत संभव है। जैसा कि हमने देखा, विद्या अर्थात चार अर्थ सत्य आदि सिद्धांत के द्वारा इसका नाश हो सकता है और अविद्या के अंत से हमें अपने आप द्वादश निदान की सारी कड़ियाँ एक के बाद एक टूट जाती हैं। इस तरह दुख के समस्त हेतु समाप्त होने पर दुख भी अपने आप समाप्त हो जाता है। बौद्ध दर्शन का यह प्रतीत्यसमुत्पाद का सिद्धांत मध्यम मार्गी सिद्धांत है। यह शाश्वतवाद और उच्छेदवाद के मध्य में है। शाश्वतवाद के अनुसार कुछ वस्तुएँ नित्य अर्थात शाश्वत हैं, उनका कभी अंत नहीं होता। उच्छेदवाद के अनुसार वस्तुएँ वस्तुएँ अर्थात अनित्य हैं, उनका उच्छेद अर्थात पूर्ण विनाश हो जाता है। प्रतीत्यसमुत्पाद दोनों के मध्य में रहते हुए कहता है कि वस्तुएँ शाश्वत नहीं है, उसका नाश अवश्य होता है, पर पूर्ण नाश नहीं होता। प्रत्येक वस्तु एक कारण होती है जो कार्य में बदलती है और, और फिर यह कार्य कारण के रूप में अन्य वस्तु वस्तु की उत्पत्ति का हेतु बनता है, अर्थात कारण बनता है। इस तरह वस्तु का केवल रूप परिवर्तन होता है, पूर्ण विनाश नहीं होता। इस सिद्धांत के महत्व का एक कारण यह भी है कि बौद्ध दर्शन के अन्य सिद्धांत यथा कर्म का सिद्धांत, क्षणिकवाद का सिद्धांत, अनात्मवाद का सिद्धांत, अर्थ क्रियाकारित्व आदि इसी पर आधारित है। इसलिए इसे बौद्ध दर्शन का आधार स्तंभ भी कहा जाता है।